Hello friend, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Indo Borax and chemicals के डिटेल एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Indo Borax & Chemicals के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले ये जानेंगे कि ये कंपनी काम क्या करती है। तो देखिए, इसका थोड़ा ब्रीफ इंट्रोडक्शन हम सबसे पहले दे देते हैं। तो ये जो कंपनी है 1980 में स्टार्ट हुई थी। तो देखिए 40 साल से ज़्यादा ये कंपनी काम कर चुकी है। तो 40 साल से ये कंपनी चल रही है। तो असन गांव में ये कंपनी स्टार्ट हुई थी। फिर उसके बाद में इन्होंने अपना जो बोरिक एसिड प्लांट है वो इन्होंने 1981 में एस्टेब्लिश किया था। फिर उसके बाद में 1983 में इन्होंने बोरिक प्लांट को एस्टेब्लिश किया था। और ये जो कंपनी है ये 1993 में लिस्ट हो गई थी। तो यानी कि अराउंड 29 ईयर्स इस कंपनी को लिस्ट हुए हो चुके हैं। और अगर हम इस कंपनी की बात करेंगे तो ये कंपनी बोरिक एसिड और बोरेक्स प्लांट इनका जो है वो पीतमपुर में ये कंपनी चलाती है। और उसके अलावा कंपनी जो बोरॉन प्रोडक्ट्स होते हैं और जो लिथियम हाइड्रोक्साइड होता है वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। तो आपका ये माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये जो बोरॉन प्रोडक्ट्स हैं, ये जो लिथियम हाइड्रोक्साइड, ये कौन सी इंडस्ट्री में यूज किए जाते हैं। तो देखिए, ये जो साइंस है, ये जो केमिस्ट्री है, इसके ब्रीफ में हम नहीं जा सकते, लेकिन इसका जो यूसेज है उसके बारे में हम देख सकते हैं। तो ये जो प्रोडक्ट्स है, अगर हम मेनली अगर हम बात करेंगे जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री और जो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री है उसके अंदर इन कंपनीज के प्रोडक्ट्स यूज किए जाते हैं। तो देखिए, अगर यहाँ पर अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करें तो आपका मेन पॉइंट ये होना चाहिए कि आप फार्मास्यूटिकल और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, क्योंकि अगर वो इंडस्ट्री अच्छे से ग्रो करेगी तो ये कंपनी का जो रॉ मटेरियल है उन कंपनी के लिए वो भी हमें काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो होते हुए नजर आएंगे। तो देखिए, एक छोटी सी कंपनी है, 450 करोड़ के लगभग का मार्केट कैप हमें कंपनी का नजर आता है। 11.5 का स्टॉक का पी रेशियो है, जबकि इंडस्ट्री का पी 28 का हमें नजर आता है। अगर कंपनी के डेट की बात करेंगे तो कंपनी डेट फ्री है। अगर प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करेंगे तो ये नंबर 2.35 टाइम्स पे हमें नजर आता है। अगर आरओसी के नंबर की बात करेंगे तो ये नंबर 29.9% पे है और जो आरओई का नंबर है वो भी हमें 21.9% पे नजर आता है। तो देखिए, एक स्मॉल कैप कंपनी होने के बावजूद अगर 20% से ज़्यादा के रिटर्न रेशियोज हमें यहाँ पे नजर आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि कंपनी अपने कैपिटल को काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज कर रही है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो फाइनेंशियल ट्रेंड की अगर हम बात करेंगे तो 1920 में रेवेन्यू का नंबर गिरा था, लेकिन एक 2021 वाला जो ईयर था ये कंपनी के लिए काफ़ी फिनोमिनल रहा था, क्योंकि यहाँ पे कंपनी ने मोर देन 20% की ग्रोथ रेवेन्यू में दिखाई थी और जो प्रॉफिटेबिलिटी थी वो कंपनी की 100% से भी ज़्यादा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ती हुई नजर आई थी। तो 2021 वाला जो फाइनेंशियल ईयर है ये कंपनी के लिए काफ़ी फिनोमिनल रहा था। तो बाकी अगर हम देखेंगे तो फाइनेंशियल ट्रेंड में इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी एक थोड़ा सा कंसिस्टेंट ग्रोथ हमें यहाँ पे कंपनी में देखने को मिल रहा है।
अब यहाँ पर अगर हम क्वार्टरली नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए पिछले साल यहाँ पे दिसंबर 2020 और मार्च 2021 में अगर हम देखेंगे तो ये दो क्वार्टर थे वो कंपनी के लिए काफ़ी फिनोमिनल रहे थे। लेकिन उसके बाद अगर हम देखेंगे तो परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है। फिर वहाँ पे एक नॉर्मल से आती हुई नजर आई है, यानी कि कोई एक constant type of earning company ने यहाँ पे दिखाई है। अगर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो उसके बाद में 10 करोड़ से ज़्यादा का नेट प्रॉफिट कंपनी ने नहीं कमाया है। तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पे नजर आता है, क्योंकि पिछले 9 महीने में एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जो 2021 में इतना फिनोमिनल जो ईयर कंपनी के लिए रहा था तो वो यहाँ पे कंटिन्यू होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। लेकिन ये कांस्टेंट अर्निंग्स है, यहाँ पे इतना ज़्यादा हमें फॉल देखने को नहीं मिला अर्निंग्स में, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। तो देखिए एज ए शेयर होल्डर अगर हम देखेंगे तो कोई भी ईयर में अगर कोई कंपनी के जो रेवेन्यू के नंबर्स हैं अगर काफ़ी फिनोमिनल ग्रो हो रहे हैं तो वहाँ पे एज ए शेयर होल्डर आपने ये एक्सपेक्ट करना चाहिए कि आने वाले 1 से 1.5 साल कंपनी के लिए नॉर्मल ही रहेंगे, क्योंकि जो मार्केट है, जो पूरा जो सेक्टर है, उसकी जो डिमांड है वो आप पूरे हर साल में सेम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो ये बात आपको समझनी चाहिए। अब अगर हम यहाँ पे होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो 55.42% की होल्डिंग यहाँ पे प्रमोटर्स की है। और अगर हम पिछले ऑलमोस्ट अगर हम 2.5 साल से अगर हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट होल्डिंग हमें यहाँ पे कांस्टेंट नजर आती है। अगर रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग की बात करेंगे तो रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग यहाँ पे कांस्टेंट है, यहाँ पे कोई चेंज नहीं है, मतलब चेंज मतलब लगभग 44% का जो होल्डिंग है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है, यानी कि जो फ्री फ्लोटिंग है शेयर्स की वो हमें पूरी रिटेल इन्वेस्टर्स के पास ही नजर आती है। फिर 0.04% की होल्डिंग एफ आई एस के पास है। देखिए 400 करोड़ का 1% होता है 4 करोड़, उसका भी अगर हम देखेंगे यानी कि लगभग 1.5-2 करोड़ का अमाउंट उन्होंने डाला, तो मेरे ख्याल से ये मैटर नहीं करता है इतने से लिए। तो उस point of view से पूरा जो फ्री फ्लोटिंग वाले शेयर्स है वो हमें यहाँ पे पब्लिक के पास ही नजर आते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो कंपनीज हैं, ये जितनी भी कंपनीज है ये सारी लार्ज कैप साइड की कंपनीज हमें नजर आती है, कुछ मिड कैप कंपनीज भी है जैसे कि दीपक नाइट्राइट, टाटा केमिकल्स। तो ये एक अलग प्ले हो जाता है, क्योंकि अगर आप जब मिड कैप में या फिर स्मॉल कैप में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो एक बात आपको समझनी चाहिए कि इंडस्ट्री पे आप कितना पॉजिटिव हो। अगर आपको लगता है कि इंडस्ट्री 10% से ज़्यादा ग्रो कर सकती है तो वहाँ पे डेफिनेटली आपने स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करना चाहिए। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि देखिए जब पूरी इंडस्ट्री 10% से ग्रो करेगी तो ये जो small cap mid cap companies होंगे ये वहाँ पे 40 टू 50% से ग्रो करेंगे। लेकिन ये एक बात आपको समझनी चाहिए कि जब अगर आपको लग रहा है कि इंडस्ट्री डेंजर में है तो वहाँ पर अगर सबसे पहले अगर किसी को प्रॉब्लम होगा तो वो स्मॉल कैप को ही होगा, क्योंकि और वहाँ पर आपको यहाँ पे हैवी करेक्शन देखने को मिलेंगे और जो मिड कैप और जो लार्ज कैप स्टॉक्स है वो उतना नहीं गिरेंगे। तो ये बात आपको माइंड में रखनी है।
तो देखिए 137 पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। मोर देन 30% ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से गिर चुका है। पिछले पाँच साल का अगर हम देखेंगे तो एक मल्टी बैगर ये स्टॉक रहा है। मोर देन 400% के रिटर्न इस स्टॉक ने ऑलरेडी दे दिए हैं। तो यहाँ पे एज ए शेयर होल्डर आपने क्या करना चाहिए? तो देखिए अगर आप इन्वेस्टेड हैं और अगर अभी भी आपको लगता है कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, देखिए पर्टिकुलरली अगर मैं मेरा ओपिनियन बताऊं तो देखिए जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है जब से ये कोविड आया है तो यहाँ पे बहुत सारी अवेयरनेस लोगों में आई है। अगर लोगों को कुछ भी हो रहा है तो वहाँ पे लोग दवाइयाँ ले रहे हैं और वहाँ पर अगर हम देखेंगे जो दूसरे जो फार्मा प्रोडक्ट्स होते हैं यानी कि जो ड्रग्स होते हैं जो उनके दूसरे यूज होते हैं उसके अलावा, तो वहाँ पर भी एक अच्छी डिमांड बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो एज अ होल ये जो पूरी फार्मा इंडस्ट्री ये एक ऐसा नहीं बोलेंगे कि एक फास्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री है, लेकिन एक ग्रोइंग इंडस्ट्री हम ये बोल सकते हैं। अगर हम बात करेंगे कॉस्मेटिक इंडस्ट्री की तो देखिए जिस तरीके से खास करके ये जो इंडियन मार्केट है अभी भी काफ़ी अनऑर्गेनाइज मार्केट हमें कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में ये मार्केट नज़र आता है। और जैसे जैसे अनऑर्गेनाइज मार्केट बढ़ेगा तो वहाँ पे ये जो केमिकल्स हैं, ये जो बोरिक एसिड है, इसकी जो डिमांड है ये हमें इंक्रीज होती हुई नजर आएगी। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो फ्यूचर अच्छा लगता है। उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाता जा सकता है। लेकिन एक बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि आपको रेगुलरली यहाँ पे इन कंपनीज को देखना है, ये पूरी इंडस्ट्री कैसी है। अगर कभी भी आपको ऐसा लगता है कि आने वाले दो से तीन साल इस इंडस्ट्री के लिए अच्छे नहीं हो सकते तो वहाँ पर आपने इस स्टॉक को सेल करना चाहिए। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए जब ये रिटर्न कितने फिनोमिनल दे सकते हैं तो वो रिटर्न ये एक दो महीने में ले भी सकते हैं। तो ये कैपेसिटी होती है स्मॉल और मिड कैप कंपनीज की, तो ये बात आपको नहीं भूलनी है। अगर शॉर्ट टर्म की बात करेंगे तो देखिए मार्केट में काफ़ी अनसर्टेनिटीज हमें देखने को मिल रही है, कभी मार्केट ऊपर जा रहा है कभी नीचे जा रहा है, तो यानी कि एक वे एक सिंगल साइडेड रैली हमें देखने को नहीं मिल रही। तो ये एक्सपेक्ट मत कीजिएगा कि एक, एक दो हफ्ते में फिर से अपने ऑल टाइम हाई पे टच कर जाएगा, तो ऐसा मत कीजिएगा। तो शॉर्ट टर्म के लिए मेरे ख्याल से थोड़ा सा आपने यहाँ पे ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से जब एक्शन जब देखने को मिल रहा है, एक वॉल्यूम वगैरह प्राइस वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, तो तभी यहाँ पे देखना चाहिए। बाकी मेरे ख्याल से अभी एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम देखने को मिल रहा है, लेकिन कभी भी मार्केट यहाँ पे चेंज हो जाता है तो मेरे ख्याल से थोड़ा इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहिए। होल्डिंग पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे चीज़ें अलग हो सकती है, क्योंकि अगर कोई भी बाहर से न्यूज आती है वहाँ पे गैप डाउन हो जाता है और वहाँ पे हम टेक्निकल्स को सही से फॉलो नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि Indo Borax and chemicals के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.